तो पहले दिन 107 करोड़ की तगड़ी कमाई करने के बाद जब मूवी अगले दिनों में घुसी सलार तो वो इतना अच्छा नहीं कमा पाई। हालांकि सबको ये लग रहा था कि मूवी बहुत ही छप्पड़ फाड़ देगी, एक हज़ार करोड़ से भी आगे निकल जाएगी, मगर मूवी का जो अब तक का टोटल कलेक्शन है वो 435 करोड़ है इंडिया में। होल इंडिया की बात हो रही है यहाँ पर। मूवी का 400 करोड़ का बजट कहीं ना कहीं ये दिखा रहा था कि मूवी का हिट होना कितना ज़रूरी था। मूवी ने जब शुरुआत में 107 करोड़ की कमाई की और उसके बाद आप ये सोचिए कि अब 10 दिन में मूवी ने 400 करोड़ कमाए हैं, मतलब पहले दिन ही एक चौथाई हिस्सा मूवी ने कमा लिया था। इसका मतलब मूवी ने उतनी तगड़ी कमाई नहीं की है, मगर मेकर्स को कहीं ना कहीं उन्होंने प्रॉफिट ज़रूर दिया है, क्योंकि मूवी 435 करोड़ कंप्लीट कर चुकी है और विदेश में भी ये मूवी काफ़ी अच्छा कमा रही थी। तो इस वजह से इस मूवी का जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो काफ़ी सही है। और जब भी ये सलार टू आएगी, एक हिसाब से उसका जो हम कहें कि फर्स्ट कलेक्शन है सलार का वो काफ़ी डिपेंड करता है, और कैसा रिव्यू रहता है उस पर भी सलार टू का क्या कलेक्शन रहता है वो डिपेंड करता है। सलार का बहुत ही अच्छा रिएक्शन है लोगों का, और कई जो क्रिटिक्स हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर आप बजट को हटा दे कि भाई मूवी का इतना बजट ना लगा होता तो ये मूवी सुपर डुपर हिट होती, क्योंकि ऑफकोर्स 435 करोड़ कोई और मूवी कमाए तो वो सुपर डुपर हिट है। फॉर एग्जांपल अभी शाहरुख खान की डंकी लगी हुई है जिसका बजट 90 करोड़ था और उस मूवी ने कमा लिए हैं 400 से ज़्यादा करोड़ रुपए पूरे वर्ल्ड वाइड। तो जिस वजह से ये हो रहा है कि भाई वो मूवी हिट है, और इस मूवी के 435 करोड़ के बाद भी लोग यही कह रहे हैं कि ये मूवी नॉर्मल है, इसका मतलब उसका जो बजट अगर वो घटा देते तो ये मूवी जरूर सुपर डुपर हिट होती। हालांकि इस मूवी ने कल का दिन 8 करोड़ की कमाई की है और अभी एक्सपेक्टेड है कि इसका जो टोटल कलेक्शन है पूरे इंडिया में वो करीब साढ़े चार सौ से 470 करोड़ तक हो, और उसके बाद मूवी अच्छा कमाई करके रिटायर हो जाए और फिर मेन फोकस सलार टू पे रहे। सलार टू की शूटिंग भी अभी कुछ ही दिनों में होने शुरू होने वाली है और मूवी का जो स्क्रिप्ट है वो बनकर तैयार हो चुका है और प्रभास भी उस मूवी को करने के लिए काफ़ी उत्सुक है। खैर, आपको सलार कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।